नमस्कार बच्चों, ऑनलाइन शिक्षण में आपका स्वागत है। आज मैं आपको व्यवसायिक अध्ययन में पहला पाठ व्यवसाय, व्यापार और वाणिज्य के अंतर्गत व्यवसाय अवधारणा, विशेषताएँ और उसके उद्देश्यों का वर्णन करूँगी। चलिए मिलकर इसका अध्ययन करते हैं। व्यवसाय। बच्चों, आपको नहीं लगता व्यवसाय बड़ा परिचित सा शब्द है? आपकी दिनचर्या में कहीं ना कहीं प्रयोग होने वाला अक्सर आप इसे सुनते हैं, अमुक व्यक्ति का यह व्यवसाय है। आपके दृष्टिकोण से क्या हो सकता है इसका अर्थ? सोचिए। चलिए मैं आपको बताती हूँ। व्यवसाय एक ऐसा शब्द है जो व्यस्त शब्द से जुड़ा हुआ है, अर्थात हम सभी किसी न किसी कार्य में संलग्न रहते हैं, लगे रहते हैं। और यदि यह कार्य धन प्राप्त करने के उद्देश्य से या धन प्राप्त करने से संबंधित हो तो कार्यों को हम व्यवसाय की संज्ञा देंगे। बच्चों, हम जानते हैं मनुष्य अपनी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किसी न किसी कार्य में व्यस्त रहता है, जैसे किसान द्वारा अनाज उत्पन्न करना, किसी दुकानदार द्वारा अपनी वस्तुओं को खरीदना या बेचना, एक डॉक्टर द्वारा अपने मरीजों का इलाज करना, अध्यापक द्वारा छात्रों को शिक्षा देना, श्रमिकों व कर्मचारियों का कारखाने में काम करना, समाज सेवकों द्वारा समाज की सेवा करना इत्यादि। इस प्रकार हर एक व्यक्ति अपने जीवन को चलाने के लिए किसी न किसी कार्य में व्यस्त है। वह कुछ कार्य धन को प्राप्त करने के लिए करता है तो कुछ मनोभावना और सहानुभूति या भावना से वशीभूत होकर अपनी मानसिक या आत्मिक संतुष्टि के लिए करता है। मनुष्य के धन प्राप्ति के लिए किए गए संपूर्ण कार्य को हम आर्थिक कार्य कहते हैं और भावना से प्रेरित होकर किए गए संपूर्ण कार्य अनार्थिक कार्य में आते हैं। कार्य के दृष्टि से मनुष्य के कार्यों को दो भागों में हम बांट सकते हैं। आप चित्र में देख सकते हैं कि मनुष्य द्वारा की जाने वाली सभी क्रियाएँ दो श्रेणियों में विभाजित हैं, धन संबंधी आर्थिक क्रियाएँ और भावना संबंधी अनार्थिक क्रियाएँ। तो बच्चों, स्पष्ट है आर्थिक क्रियाएँ क्या है? मनुष्य की वह सभी क्रियाएँ जो वह धन प्राप्त करने के उद्देश्य से करता है, जिससे वह अपने जीवन को चला सके, और अनार्थिक क्रियाएँ मनुष्य द्वारा की जाने वाली समस्त क्रियाएँ हैं जिन्हें वह भावना से प्रेरित होकर मनोभाव के कारण मानसिक संतुष्टि या आत्मिक संतुष्टि हेतु करता है। प्यारे बच्चों, तो क्या अब आप पहचान सकते हैं मनुष्य की क्रियाओं में कौन सी कार्य आर्थिक है और कौन से अनार्थिक? बच्चों, इनके अर्थ को आप अब अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चलिए अब इनमें अंतर को भी देखते हैं। अर्थ के आधार पर आप आसानी से बता सकते हैं आर्थिक क्रियाएँ मनुष्य की धन संबंधी क्रियाएँ हैं, जबकि अनार्थिक क्रियाएँ मनुष्य की भावना या मनोभाव से संबंधित क्रियाएँ हैं। उद्देश्य के दृष्टिकोण से यदि आप अंतर करना चाहें तो आर्थिक क्रियाएँ धन या लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से की जाती हैं, अनार्थिक क्रियाएँ मानसिक और आत्मिक संतुष्टि के लिए की जाती हैं।
आर्थिक क्रियाओं में क्या शामिल है? आर्थिक क्रियाओं में व्यवसाय, पेशा, रोजगार को शामिल किया जाता है, जबकि अनार्थिक क्रियाओं में हम देश सेवा, जन सेवा, धर्म सेवा को शामिल करते हैं। कारण के आधार पर यदि अंतर देखना चाहें तो आर्थिक क्रियाओं का कारण पैसा कमाना, मुद्रा अर्जित करना है, जबकि अनार्थिक क्रियाओं का उद्देश्य समाज और नैतिक मूल्य का स्थापना करना और आत्मिक संतुष्टि है। उदाहरण के तौर पर डॉक्टर, अध्यापक, पुलिस, व्यापारी के कार्य आर्थिक क्रियाओं में आते हैं, जबकि माँ का पुत्र का पालन करना, मित्र द्वारा मित्र की मदद करना, भक्त द्वारा अपने मंदिर में सेवा करना, वृद्धा की मदद करना, ये सब अनार्थिक क्रियाओं के उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं, अब इन आर्थिक क्रियाओं का वर्गीकरण देखते हैं। आर्थिक क्रियाओं को तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है: व्यवसाय, धंधा जिसे हम पेशा भी कहते हैं, और रोजगार। व्यवसाय क्या है? अब आप जानते हैं, व्यवसाय से आशय ऐसी नियमित रूप से चलने वाली आर्थिक क्रियाओं से है जो वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, उत्पादन मतलब पैदा करना, क्रय विक्रय यानी खरीदने बेचने का कार्य करना, व वितरण, वितरण मतलब बांटने का कार्य करना, से ग्राहक की संतुष्टि द्वारा लाभ प्राप्ति से संबंध रखती हैं। इनमें उद्योग, व्यापार, बैंक, बीमा, संग्रहण, यातायात, इन सभी कार्यों को शामिल किया जाता है। पेशा क्या है? पेशा ऐसी मानवीय आर्थिक क्रिया है जिसमें व्यक्ति द्वारा विशेष ज्ञान और दक्षता को प्राप्त करके शुल्क के बदले में समाज के विभिन्न वर्गों की निष्पक्ष सेवा की जाती है, जैसे डॉक्टर द्वारा क्लिनिक पर अपने मरीजों का इलाज किया गया। रोजगार से क्या आशय है? मनुष्य की ऐसी आर्थिक क्रियाएं जिनमें एक व्यक्ति किसी शर्त या अनुबंध के अनुसार दूसरे व्यक्ति के लिए निश्चित पारिश्रमिक के उद्देश्य से कार्य करता है। जैसे एक अध्यापक सरकारी स्कूल में कार्य कर रहा है, श्रमिक ठेकेदार के अंतर्गत मजदूरी का कार्य कर रहा है। व्यवसाय, पेशा, रोजगार, ये तीनों प्रकार की क्रियाएं समाज के किसी न किसी तरह की आवश्यकताओं की पूर्ति करती हैं और इनके द्वारा लाभ यानी धन अर्जित किया जाता है। आइए अब हम व्यवसाय की विशेषताओं पर नज़र डालते हैं। बच्चों, किसी भी विषय की विशेषताएं उसके संपूर्ण अर्थ को प्रकट करती हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहली विशेषता है, यह एक आर्थिक क्रिया है। बच्चों, अब आप भली भांति परिचित हो चुके हैं कि व्यवसाय एक आर्थिक क्रिया है, अर्थात व्यवसाय की स्थापना धन कमाने यानी लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से जीवन को चलाने के लिए की जाती है। आप अपने आसपास की दुकानों को देखकर यह अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वह लाभ धन कमाने के लिए चलाई जा रही हैं। वस्तुओं को बेचकर वो पैसा कमा रहे हैं। यही एक आर्थिक क्रिया के रूप में है।
अगला है वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन और उनकी प्राप्ति। व्यवसाय में उन सभी आर्थिक क्रियाओं का समावेश होता है जो या तो वस्तुओं और सेवाओं को एक व्यावसायिक इकाई द्वारा उत्पन्न करके अंतिम उपभोक्ता को उपलब्ध करवाई जाती है या किसी व्यावसायिक इकाई द्वारा निर्मित वस्तुओं को प्राप्त करके उनके रूप में परिवर्तन करके या उनकी सहायता से किसी अन्य प्रकार की वस्तु का निर्माण करके उपभोक्ता के योग्य वस्तु को उपलब्ध कराया जाता है। इसलिए व्यवसाय में उद्योग संबंधी सभी कार्यों का समावेश है और व्यापार संबंधी भी, साथ ही साथ वितरण संबंधी सभी सहायक तत्वों का भी योग इसमें शामिल है। व्यवसाय एक व्यापक शब्द है, इसमें उद्योग, व्यापार और व्यापार की सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है। उद्योग से तात्पर्य है आर्थिक क्रियाएँ जो वस्तुओं और सेवाओं के स्वयं उत्पादन से जुड़ी हैं, जो वस्तुओं और सेवाओं को स्वयं निर्मित करती हैं और उन्हें बेचती हैं और उपभोग के लिए ग्राहकों के लिए उपलब्ध कराती हैं। व्यापार के अंतर्गत उद्योग द्वारा निर्मित हम वस्तुओं को खरीद कर उनके रूप में, उनके रंग में परिवर्तन करके उन्हें बेचने का कार्य करते हैं और फिर उपयोग के लिए उपभोक्ता के सामने प्रस्तुत करते हैं। व्यापार की जो सहायक क्रियाएँ हैं वो वितरण वितरण श्रृंखला को दिखाती हैं, जैसे बैंक, बीमा, संग्रहण, यातायात, संचार इत्यादि। इनके आधार पर वस्तुएँ और सेवाओं को उपयोग के स्थान पर उपभोक्ता के लिए प्रस्तुत किया जाता है। हम उद्योग और व्यापार के आधार पर वस्तुओं को दो प्रकार से बांट सकते हैं। उपभोक्ता वस्तुएँ जैसे पेन, नोटबुक, चाय, चीनी, ब्रेड, बिस्किट, ये तुरंत उपभोक्ता द्वारा उपभोग कर ली जाती हैं। दूसरी है पूंजीगत वस्तुएँ जो उपभोक्ता वस्तुओं को बनाने में सहायता प्रदान करती हैं, जैसे मशीन, फर्नीचर इत्यादि। अब अगले विशेषता पर दृष्टिकोण देते हैं। उपभोक्ता संतुष्टि हेतु वस्तुओं और सेवाओं का विक्रय और विनिमय। व्यवसाय में वस्तुओं और सेवाओं की उत्पत्ति, क्रय विक्रय और वितरण इसलिए किया जाता है कि वो अंतिम उपभोक्ता की आवश्यकता को संतुष्ट कर सके। यदि उत्पादक या व्यापारी उत्पन्न वस्तुओं का स्वयं ही उपयोग कर लेता है तो यह क्रिया व्यवसाय नहीं कहलाती, क्योंकि इससे धन की प्राप्ति नहीं होती। उदाहरण के तौर पर गृहिणी द्वारा अपने परिवार के लिए यदि भोजन बनाया जाता है तो यह व्यवसाय नहीं है, क्योंकि इसमें धन की प्राप्ति नहीं हुई है। परंतु यदि गृहिणी खाने का डब्बा बनाकर अपने पड़ोस में नियमित तौर पर बेचती है तो व्यवसाय के अंतर्गत आएगा। अतः वस्तु और सेवाओं का धन के लिए क्रय विक्रय और विनिमय होना आवश्यक होता है।
अगला है नियमित वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान। व्यवसायिक क्रिया निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। यदि एक बार हम कार्य करते हैं और उसमें धन का आदान प्रदान होता है तो वो व्यवसाय के अंतर्गत नहीं आता। इसमें वस्तुओं और सेवाओं का बार बार आदान प्रदान होना चाहिए। उदाहरण के लिए यदि आपके मित्र ने दस रुपये में आपको अपना पेन बेच दिया तो यह क्रिया व्यवसाय इसलिए नहीं कहलाएगी क्योंकि यह क्रिया बार बार नहीं हुई। यदि आपके मित्र का पेन बेचने का ही कार्य है तो व्यवसाय की श्रेणी में आएगा। लाभ अर्जन, व्यवसाय का प्रेरणा स्रोत क्या है? लाभ। व्यवसाय की स्थापना किस लिए की जाती है? लाभ के लिए की जाती है। हर व्यापारी अपने व्यवसाय से लंबे समय तक लाभ कमाना चाहता है, जो लागतों को कम करके और अपनी विक्रय को बढ़ाकर प्राप्त किया जा सकता है। व्यवसाय को बनाए रखने के लिए पर्याप्त लाभ अवश्य ही प्राप्त होने चाहिए। अगला दृष्टिकोण से हम विशेषता देखते हैं प्रतिफल की अनिश्चितता। व्यवसाय की स्थापना लाभ प्राप्ति के कारण से होती है। लाभ व्यवसाय को अस्तित्व प्रदान करता है। व्यवसाय इसलिए खोला जाता है कि उससे व्यवसाय को लगातार लाभ प्राप्त होते रहे। अंत प्रत्येक व्यवसायी अपने व्यवसाय में लगाई गई पूंजी पर पर्याप्त लाभ कमाना चाहता है, परंतु कई बार व्यवसाय की आंतरिक और बाहरी परिस्थितियों के कारण हानि भी उठानी पड़ सकती है और लाभ बाजार के अवसर से कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं। जैसे कोविड उन्नीस में कई व्यवसाय अचानक बंद होने की स्थिति में आ गए क्योंकि उनकी लागतें बढ़ गई और आय का स्रोत नहीं रहा। जोखिम तत्व, व्यवसाय में हानि होने की जो संभावना है उसे हम क्या कहते हैं? जोखिम। याद रखिए, संभावना को कहते हैं हानि होने की संभावना। हर एक व्यवसाय में जोखिम बना रहता है। व्यवसाय की स्थापना दीर्घकालीन समय तक लाभ कमाने के लिए की जाती है। व्यवसाय को व्यवस्थित ढंग से चलाने और विस्तार के लिए व्यवसाय समय-समय पर अनेक योजनाएँ बनाता है, जो किस पर टिकी है? भविष्य पर। भविष्य क्या होता है? अनिश्चित होता है। व्यवसाय अनेक प्राकृतिक, मानवीय, राजनीतिक और सरकारी कारणों से जोखिम की स्थिति में होता है। जोखिम लाभ और पूंजी विनियोग को प्रभावित करता है। प्रतिकूल परिस्थितियों से व्यवसाय को हानि भी उठानी पड़ सकती है, इसलिए जोखिम व्यवसाय में सदैव बना रहता है। चलिए अब हम व्यवसाय, पेशा, रोजगार में अंतर को देखते हैं। अर्थ के आधार पर यदि अंतर किया जाए तो व्यवसाय क्या है? व्यक्ति द्वारा वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन, क्रय विक्रय, वितरण से लाभ अर्जित करना। तो पेशा क्या है? व्यक्ति इसमें विशेष ज्ञान और कौशल को, दक्षता को अर्जित करके समाज की पक्षपात रहित सेवा करता है। रोजगार में क्या है? एक व्यक्ति अनुबंध या शर्त के अधीन दूसरे व्यक्ति के लिए कार्य करता है। जबकि स्थापना के आधार पर अगर अंतर देखें तो व्यवसाय बहुत ही सरल है स्थापित करने में, क्योंकि ये व्यवसाय के निर्णय पर निर्भर करता है। सामान्य कानून औपचारिकताओं को पूरा करके व्यवसाय की स्थापना की जा सकती है। पेशेवर संघ में व्यक्ति को पहले विशेष योग्यता, शिक्षण, प्रशिक्षण और दक्षता प्राप्त करनी होती है। उसके पश्चात पेशेवर संघ की सदस्यता लेनी होती है। तत्पश्चात आप अपना निजी पेशा खोल सकते हैं। रोजगार में कार्य अनुबंध की शर्तों के तहत नियुक्ति पत्र को स्वीकार करना होता है, तब आप किसी के लिए कार्य कर सकते हैं। अगले दृष्टिकोण से अगर हम अंतर जानना चाहते हैं तो कार्य की प्रकृति को लेते हैं। समाज में वस्तुओं और सेवाओं की उपलब्धता का जो कार्य है वो किसका है? व्यवसाय का। विशेषज्ञ की सेवाएँ कौन प्रदान करता है? पेशा। सेवा के नियम अनुसार कार्य करने की जो उपलब्धता है वो कौन देता है? रोजगार। योग्यता के आधार पर देखें, व्यवसाय में किसी न्यूनतम योग्यता की आवश्यकता नहीं होती। कोई भी व्यक्ति यदि व्यवसाय को चलाने में सक्षम है तो व्यवसाय की स्थापना कर सकता है। जबकि पेशे में विशेष ज्ञान, शिक्षण, प्रशिक्षण, योग्यता, दक्षता की आवश्यकता होती है। रोजगार में प्रकृति पर निर्भर करता है, नियोक्ता के अनुसार उसे क्या चाहिए। रोजगार की प्रकृति की आवश्यकता के अनुसार ही नियोक्ता, योग्यता और प्रशिक्षण को रखा जाता है। प्रतिफल, व्यवसाय में का जो परिणाम है वो क्या है? लाभ प्राप्त करना। जबकि पेशे से हमें क्या प्राप्त होता है? फीस। रोजगार में मजदूरी और वेतन की प्राप्ति होती है। पूंजी निवेश के आधार पर व्यवसाय में सबसे अधिक पैसा लगाया जाता है, तभी व्यवसाय की स्थापना होती है। जबकि पेशे में व्यवसाय की तुलना में थोड़ा कम पैसा लगता है, जबकि रोजगार में पैसे की आवश्यकता नहीं होती, केवल पैसा कमाया जाता है। जोखिम, व्यवसाय में जोखिम तत्व सबसे अधिक होता है, क्योंकि लाभ जो होते हैं वो अनिश्चित होते हैं और अनियमित होते हैं। जबकि पेशे में कुछ सीमा तक जोखिम सीमित होता है, जबकि रोजगार में जोखिम होता ही नहीं। हित का हस्तांतरण, व्यवसाय में वस्तुओं का आदान प्रदान विशेष कर से होता है, इसलिए हित का हस्तांतरण संभव है। जबकि पेशे में सेवाएँ दी जाती हैं, इसलिए हित का हस्तांतरण नहीं होता। ऐसे ही रोजगार में भी सेवाओं का प्रदान होता है, आदान प्रदान, इसलिए इसमें भी हित का हस्तांतरण नहीं होता। आचार संहिता के दृष्टिकोण से देखें तो व्यवसाय में किसी प्रकार के नियम कानून आचार संहिता नहीं है, जबकि पेशे में ये अनिवार्य तत्व है। पेशेवर संघ के आचार संहिता का हमें पालन करना होता है, जबकि रोजगार में नियोक्ता जो नियम और शर्तें निर्धारित करता है उनके पालन करना अनिवार्य होता है।
अगर हम सफलता का मूल्यांकन के दृष्टिकोण से इनमें अंतर देखें तो व्यवसाय की सफलता का मापदंड क्या है? लाभ। पेशे को कैसे पहचानते हैं? पेशेवर व्यक्ति की प्रतिष्ठा से उसकी सफलता को आंका जाता है। और रोजगार में अगर व्यक्ति अपनी कार्य प्रगति करता है, किसी ऊंचे ओहदे को प्राप्त करता है, अपनी ऊंची स्थिति पर जाता है, तो उससे इसकी सफलता का मूल्यांकन होता है। चलिए अब हम अगला अध्ययन करते हैं, जैसे उद्यम स्तर पर व्यवसायिक कर्तव्य। व्यवसायिक क्रियाओं में विभिन्न प्रकार के व्यवसाय मिलकर समाज में वस्तुओं और सेवाओं की सुगम उपलब्धता में अपना योगदान देते हैं। इन्हें हम सामूहिक रूप में व्यवसायी इकाई या फर्म या उद्यम के नाम से जानते हैं, जो एक प्रकृति की वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन में और उनकी वितरण श्रृंखला से जुड़े हुए हैं। ये सभी मिलकर उद्यम के रूप में चार प्रकार की व्यवसायिक क्रियाओं में अपना योगदान देते हैं: वित्त व्यवस्था की, उत्पादन की, विपणन की और मानव संसाधन की। वित्त व्यवस्था में व्यवसायिक क्रियाओं के लिए पर्याप्त मात्रा में धन उपलब्ध करवाना होता है और सर्वोत्तम प्रयोग पर बल दिया जाता है। उत्पादन में आप जानते हैं, कच्चे माल को पक्के माल में परिवर्तित करके या पैदा करके उसको उपलब्ध करवाया जाता है। यह कार्य निरंतर चलता रहता है ताकि व्यवसायिक क्रियाएं निरंतर चलती रहे। विपणन, विपणन में वस्तु के और सेवाओं के बाजार को उत्पन्न किया जाता है, आदान प्रदान को संभव बनाया जाता है। हर वस्तु हर व्यक्ति के पास हो, उचित समय पर हो, स्थान पर हो, उचित कीमत पर हो, सुगमता से उपलब्ध हो सके, ये सब कार्य विपणन में देखे जाते हैं। मानव संसाधन, मानव संसाधन में व्यवसायिक गतिविधियों में गतिशीलता को बनाए रखने के लिए विभिन्न कार्यों के लिए योग्य कर्मचारी सदा बाजार में उपलब्ध करवाए जाते हैं। चलिए अब हम व्यवसाय के उद्देश्यों पर नज़र डालते हैं। व्यवसाय के उद्देश्यों को दो भागों में बांटा जा सकता है, मुख्य उद्देश्य और बहुमुखी उद्देश्य। बच्चों, हम जानते हैं कि एक व्यवसाय की स्थापना लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से होती है। यह इसका मुख्य उद्देश्य है। प्रत्येक व्यवसायी मात्र लाभ या धन प्राप्ति के लिए ही समस्त व्यवसायिक क्रियाओं का संचालन करता है। अंत लाभ की व्यवसाय में अहम भूमिका होती है। बच्चों, व्यवसाय का अस्तित्व लाभ पर क्यों टिका हुआ है? इसके कई कारण हैं। यह व्यवसाय का प्रेरणा स्रोत है। ये भावी पूंजी का निर्माण का आधार भी है। व्यवसाय के विकास और विस्तार इसी पर टिका हुआ है। लाभ व्यवसाय के कार्य को गति प्रदान करता है। व्यवसाय में लाभ के कारण दैनिक गतिविधियों हेतु धन बना रहता है, अर्थात कार्यशील पूंजी बनी रहती है। बाजार की प्रतियोगिता की स्थिति का सामना करने के लिए या नव परिवर्तन को अपनाने के लिए लाभ व्यवसाय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
लाभ व्यवसाय की आय का स्रोत है और व्यवसाय में समय समय पर वित्त की उपलब्धता का आधार भी। व्यवसाय में लाभ उद्यमी और कर्मचारियों की कार्यशैली का परिणाम होते हैं। कार्य और प्रेरणा का आधार भी लाभ होते हैं। व्यवसाय की प्रतिष्ठा को बढ़ाने का सूचक भी क्या है? लाभ है। व्यवसाय को दीर्घकालीन अस्तित्व लाभ के द्वारा ही प्राप्त होता है और इसी तरह व्यवसाय स्थिरता को प्राप्त करता है। परंतु क्या मात्र लाभ अर्जित करना व्यवसाय के लिए सब कुछ होता है? प्रत्येक व्यवसायी इकाई समाज का अंग है। समाज से बाहर रहकर व्यवसाय की कल्पना भी नहीं कर सकते हम। अंत समाज व्यवसाय स्थापना का आधार होती है। अंत सिर्फ लाभ अर्जन करना व्यवसाय का एकमात्र उद्देश्य नहीं है। व्यवसाय को सफल बनाने के लिए सामाजिक हित के दृष्टिकोण से भी ध्यान में रखना होता है। अच्छी वस्तुएँ बनाना, उनकी उपलब्धता बनाए रखना, वस्तुओं सेवाओं को उचित मूल्य निर्धारित करना, रोजगार के अवसर देना, देश का क्षेत्रीय विकास करना, नई नई तकनीक लाना, ये सब क्षेत्र भी व्यवसाय के लक्ष्य निर्धारित करते हैं, जिनमें रहकर व्यवसाय पनपता है और विकास की चरम सीमा पर जाता है। लाभ वास्तव में है क्या? लागत पर आगम का अधिक्य। तो क्या बच्चों एकमात्र लाभ अर्जन व्यवसाय का उद्देश्य है? नहीं। एक व्यवसायी अधिकतम लाभ के दृष्टिकोण में मुनाफाखोरी, चोरी, मिलावट, कृत्रिम कमी, गुणवत्ता में कमी, भ्रमपूर्ण विज्ञापन जैसे अनैतिक कार्यों की दिशा में चला जाता है। अंत एक व्यवसायी इकाई के दीर्घकालीन अस्तित्व के लिए, उसके विस्तार के लिए समाज से जुड़े विभिन्न क्षेत्रों में भी उद्देश्यों का निर्धारण करना होता है। एक व्यवसायी अपने लाभों में वृद्धि तभी कर सकता है जब वो समाज को उपयोगी और आवश्यकता अनुसार वस्तुएँ और सेवाएँ प्रदान करे। इसलिए व्यवसायी को अपने उद्देश्यों में समाज के हर उस क्षेत्र पर अपना ध्यान केंद्रित करना होगा जो व्यवसाय को विकसित होने का अवसर देती हैं और उनके अस्तित्व को दीर्घकाल तक बनाए रखती हैं। यहाँ व्यवसाय को यह देखना होगा कि समाज को व्यवसाय की क्यों आवश्यकता है और व्यवसाय समाज को क्या दे सकता है। व्यवसाय के जो उद्देश्य होते हैं वो व्यवसायिक क्रियाओं की संपन्नता में एक दिशा प्रदान करते हैं। इसलिए क्या करना है, किसके लिए करना है, सबका समुचित निर्धारण करना आवश्यक होता है। व्यवसाय समाज के जिन जिन क्षेत्रों से जुड़ा है उन सभी क्षेत्रों में व्यवसाय से जो अपेक्षाएँ हैं उन्हें पूरा करना आवश्यक है। अंत समाज के दृष्टिकोण से भी व्यवसाय को अपने लक्ष्य निर्धारित करने होंगे। सबसे पहला लक्ष्य क्या हो सकता है? बाजार की स्थिति। यहाँ व्यवसाय को देखना है कि उसके द्वारा निर्मित वस्तुएँ और सेवाएँ क्या बाजार में विद्यमान प्रतियोगिता का सामना कर पाएँगी।
यहाँ व्यवसाय को प्रतियोगी मूल्य को ध्यान में रखकर उत्तम वस्तुएँ बाजार में ग्राहकों के लिए उपलब्ध करवानी होगी, ताकि व्यवसाय की वस्तुओं सेवाओं की मांग में स्थिरता बनी रहे, वस्तुएँ बिकती रहें। व्यवसाय का अस्तित्व बाजार पर ही टिका हुआ है, इसलिए बाजार की स्थिति का समय-समय पर अवलोकन करके आवश्यक सुधार किए जाने चाहिए। वस्तुओं और सेवाओं का निर्माण बाजार की आवश्यकताओं के अनुरूप होना चाहिए और उसमें समय-समय पर सुधार किए जाने चाहिए। नव प्रवर्तन, नव यानी नया, परिवर्तन यानी बदलाव, अर्थात कुछ नया खोजना, कुछ नए विचार लाना, नवीनता को अपनाना। इसके लिए व्यवसाय नई वस्तुएँ लेकर नई-नई कार्यविधियों को अपनाता है, नई-नई वस्तुओं के प्रयोग को संभव बनाता है, जिससे व्यवसाय बाजार में टिका रह सके और अपने ग्राहकों को बनाए रख सके, साथ में नए ग्राहकों को भी अपनी ओर आकर्षित कर सके। नव प्रवर्तन दो तरीके से हो सकता है, या तो उत्पाद के रूप में बदलाव लाकर कोई नई वस्तु का निर्माण करे, या वर्तमान उत्पाद के रंग, रूप, पैकिंग में परिवर्तन करके बाजार में उत्पाद को बनाए रखें ताकि पुराने ग्राहक आपकी वस्तु की ओर टिके रहें। वर्तमान गला काट प्रतियोगिता में व्यवसाय के लिए नव परिवर्तन अति आवश्यक है। उत्पादकता, व्यवसाय को समय-समय पर उत्पादकता का मूल्यांकन करते रहना चाहिए। प्रत्येक व्यवसायी को लगाई गई पूंजी की तुलना में अपने निर्मित उत्पादन से करनी चाहिए। संस्था के उपलब्ध संपूर्ण स्रोतों और साधनों का पूर्ण उपयोग करना चाहिए ताकि उत्पादकता को बढ़ाने में वो प्रयत्नशील बना रहे। अगला उद्देश्य है भौतिक और वित्तीय संसाधन। प्रत्येक व्यवसाय अपने भौतिक संसाधन जैसे भवन, प्लांट, मशीनरी इत्यादि का और वित्तीय संसाधन जैसे पूंजी, ऋण, कोष, संचय, इन सभी का मितव्ययतापूर्ण प्रयोग करके अपनी उत्पादन क्षमता को बढ़ा सकता है। संस्था में उपलब्ध सभी साधन का दक्षतापूर्वक प्रयोग बहुत आवश्यक है और यह व्यवसाय का उद्देश्य होना चाहिए। अगला उद्देश्य है लाभ अर्जन। एक व्यवसाय लगाई गई पूंजी पर कितना लाभ अर्जित कर रहा है, इस ओर भी ध्यान देना चाहिए। इसका निर्धारण किया जाना चाहिए संस्था के पर्याप्त हो लाभ हो रहे हैं या नहीं, इस पर भी हमें अवश्य ध्यान देना चाहिए। व्यवसाय की सफलता का मापदंड पर्याप्त लाभ होते हैं। पर्याप्त लाभ ही हमारे प्रगति का दृष्टिकोण होते हैं, इसलिए पर्याप्त लाभ भी हमारा उद्देश्य होना चाहिए। प्रबंध निष्पादन और विकास। प्रत्येक व्यवसाय अपने प्रबंध से यह उपेक्षा करता है कि प्रबंध समस्त व्यवसायिक क्रियाओं में तालमेल बना के रखे। अंत व्यवसाय को अपनी प्रबंध व्यवस्था का निरंतर विकास करते रहना चाहिए, जिससे व्यवसाय में प्रभावपूर्ण संचालन संभव हो सके। प्रबंध विकास के लिए उसे समय-समय पर शिक्षण, प्रशिक्षण, अभिप्रेरण जैसी योजनाओं को भी लागू करना चाहिए।
अगला उद्देश्य हो सकता है कर्मचारी निष्पादन और मनोवृत्ति के क्षेत्र में। किसी भी व्यवसाय की सफलता में उसके कर्मचारियों और प्रबंधकों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। व्यवसाय की उत्पादन क्षमता हो, गुणवत्ता हो, लाभ अर्जन क्षमता हो, ये सब बहुत हद तक कर्मचारियों के परिश्रम का नतीजा होती हैं। अंत प्रत्येक व्यवसाय अपने कर्मचारियों की उचित पारिश्रमिक कार्यदशाएं, सुविधाएं, आवास, चिकित्सा, जलपान, इन सभी का पूर्ण ध्यान रखे और इन्हें उपलब्ध करवाए, यह उसके ध्येय में होना चाहिए। सामाजिक उत्तरदायित्व। व्यवसाय समाज से जुड़ा है और समाज में स्थापित होकर समाज के लिए ही वस्तुओं और सेवाओं का निर्माण करता है। अंत समाज सेवा व्यवसाय का परम धर्म है। समाज के विकास में योगदान देना, जैसे अस्पताल, स्कूल, औद्योगिक क्षेत्र का विकास, रोजगार के अवसर देना, ये सब व्यवसाय का कर्तव्य है और उद्देश्य भी। इसलिए समाज हित के संपूर्ण कार्यों को व्यवसाय को परम लक्ष्य में लेना चाहिए। बच्चों, हमारा आज का अध्याय व्यवसाय अवधारणा यहीं पर समाप्त होता है। आशा है आपने इसे ध्यान से सुना होगा और आपकी समझ में भी आया होगा। गृह कार्य के रूप में आप अपने स्वयं के ज्ञान को परख सकते हैं। आप अपने वातावरण में आसपास की क्रियाओं में आर्थिक क्रियाएं और अनार्थिक क्रियाओं के उदाहरण ढूंढिए और उनकी एक सूची अपनी कॉपी में लिखिए। इसी प्रकार आप व्यवसाय, पेशा और रोजगार के उदाहरण ढूंढकर भी उनकी सूची बना सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।